नमस्कार, आप देख रहे हैं आज की खास बात अपने दोस्त वीर सिंह के साथ। दोस्तों, लगभग तीन वर्ष पहले nagpur के लकड़गंज पुलिस स्टेशन से एक वीडियो वायरल हुआ था, जिसमें एक महिला जो शिकायत लिखाने आई थी उसके साथ में लकड़गंज पुलिस स्टेशन के चार पुलिसकर्मी, जिसमें से दो महिला और दो पुरुष, इन्होंने मारपीट की थी और वीडियो काफ़ी वायरल भी हुआ था। पुलिस के कार्य प्रणाली पे एक बड़ा प्रश्न भी निर्माण हुआ था। दरअसल अंकिता शाह नामक एक वकील हैं, एक्टिविस्ट हैं, जो किसी मामले को लेकर के पुलिस में शिकायत दर्ज कराने आई थी और इनको शिकायत दर्ज कराने आई थी, लेकिन ये खुद इन्हें पुलिस वालों ने पीट दिया। अब जब उस जो भी घटना हुई थी उस घटना को लेकर के अंकिता शाह बार-बार पुलिस स्टेशन से गुहार लगाती रही, रिपोर्ट लिखने की मांग करती रही, लेकिन पुलिस ने उस समय उनकी एक ना सुनी और कोई रिपोर्ट दर्ज नहीं किया गया था, ऐसा सूत्र बताते हैं। जिसके बाद अंकिता शाह ने राज्य मानवाधिकार आयोग से गुहार लगाई, न्याय की मांग की और तीन वर्ष बाद उस पर एक फैसला आया कि लकड़गंज में उस वक्त जो पुलिसकर्मी उपस्थित थे, जिसमें से दो महिला और दो पुरुष थे, उनके ऊपर ढाई लाख रुपए का जुर्माना लगाया गया है, जिसमें से तत्कालीन वरिष्ठ पीआई नरेंद्र हिवरे, पीएसआई भावेश कावड़े, महिला पुलिस हवलदार माधुरी खोबरागड़े और चेतना बिसेन, इन पे ढाई लाख रुपए का जुर्माना लगाया गया है। ये महीने, ये पैसे उनको छः महीने के अंदर जमा करना है, अन्यथा बारह प्रतिशत ब्याज के साथ में ये पैसे उनसे वसूला जाएगा। प्रश्न सिर्फ जुर्माना लगाने की नहीं है, ठीक है, अंकिता शाह को न्याय के रूप में राज्य मानवाधिकार आयोग ने एक फैसला दिया, लेकिन इससे एक बड़ा प्रश्न ये उठता है कि एक आम व्यक्ति के जीवन में इस घटना से क्या फर्क पड़ता है। क्योंकि जब भी कुछ होता है तो लोग अक्सर बोलते हैं कि चलो मैं तुम्हारे खिलाफ कंप्लेन कर दूंगा, तुमने हमारे साथ अन्याय किया है, तो पुलिस स्टेशन में जाते हैं गुहार लगाने के लिए, न्याय की उम्मीद करते हैं। लेकिन अगर पुलिसकर्मी ही इस तरीके से अगर व्यवहार करने लग जाए तो एक आम व्यक्ति के जीवन पे कितना असर पड़ता होगा आप सोच सकते हैं। खैर, अंकिता शाह तो एक वकील थी, लेकिन जो आम व्यक्ति है, जो बहुत ही साधारण व्यक्ति है, जिसे कुछ नहीं समझता कि क्या चीज़ें अच्छी है और क्या चीज़ें बुरी है, इससे यह अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि लकड़गंज पुलिस स्टेशन के इस कृत्य से कि उस समय अगर ऐसा किया गया है तो फिर एक आम व्यक्ति के जीवन पे इसका कितना बड़ा असर पड़ता है। हालांकि एक महिला को एक पुलिसकर्मी पुलिसकर्मी मार कैसे रहा है, वो अपना एक बड़ा प्रश्न है। खैर, आप देखते रहे आज की खास बात अपने दोस्त वीर सिंह के साथ, सिर्फ INBCN NEWS पे। जय हिंद।